जानकारी के साथ, अपडेट्स के साथ जुड़े हुए हैं। संजय, इस पूरे मामले पर जैसा आप बता रहे थे, क्या कुछ रणनीति किसान यूनियंस द्वारा बनाई गई है, क्या कुछ ऐलान उनके द्वारा किया गया इस मामले को लेकर?
बिल्कुल राकेश टिकैत वहां पर पहुंच रहे हैं और वहां के माहौल को समझेंगे। उस माहौल को शांत करने का उनका प्रयास पहला होगा कि चूंकि जिस तरीके से वहां पर गाड़ियां जली हैं और मारपीट का माहौल था तो वहां पर भयावह हालात जो बने हैं।
हम्म।
सबसे पहले किसान यूनियन का ये है कि लोगों को शांत किया जाए, पूरी घटना को पूरी गंभीरता के साथ समझा जाए और उसके बाद रणनीति बनाई जाए कि किस तरीके से सरकार को इस पूरे मुद्दे पर जवाब देना है।
हाँ।
तो राकेश टिकैत जब वहां पर पहुंचेंगे उसके बाद ही रणनीति उनकी तय होकर के बाहर आएगी कि आगे की का रास्ता किस तरीके को होगा। हालांकि जिस तरीके से शांतिपूर्ण ढंग से वहां पर प्रदर्शन चल रहा था और डिप्टी सीएम वहां पर पहुंचने वाले थे, उनको काला झंडा दिखा दिखाने की तैयारी थी किसानों की, लेकिन वो घटना को लेकर के जिस तरीके से केंद्रीय राज्य मंत्री के बेटे ने यह गाड़ी चढ़ाकर कुचलने का प्रयास किया और बताया जा रहा है कि तीन से चार लोगों की मौत हो गई है, कई लोग घायल हुए हैं, तमाम गाड़ियां भी जलाई गई हैं।
हम्म।
अब पूरे मसले पर वहां के जो स्थानीय किसान जो धरने पर बैठे हुए हैं वो लगातार उन तमाम लोगों को खोज रहे हैं जो इस घटना को घटना को और अंजाम देने वालों के साथ थे और जो अंजाम अंजाम देने वाले थे उनकी भी तलाश जारी कर रही है। हालांकि पुलिस माहौल को शांत करने का प्रयास जरूर कर रही है, लेकिन और यही वजह कि गोली भी वहां पर चली है और कई किसानों को घायल की सूचना बताई जा रही है। तो लगातार माहौल अभी वहां पर तनावपूर्ण है।
हम्म।
पहला पहली जिम्मेदारी सरकार की और किसान यूनियन की ये होगी कि वहां के माहौल को शांत किया जाए, उसके बाद आगे की बातचीत की टेबल या फिर आगे के प्रदर्शन वो रणनीति तैयार होगी।
बिल्कुल संजय, इस पूरे मामले को लेकर के कहीं ना कहीं बीजेपी के मंत्री के ऊपर कुछ गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं, उनके बेटे के ऊपर कुछ गंभीर आरोप लगाए जा रहे हैं। क्या इस पूरे मामले पर उनका कोई बयान सामने आया, कोई सफाई उनकी तरफ से पेश की गई है?
घटना के दो दिन पहले उन्होंने जिस तरीके से धमकी भरे अंदाज में एक वीडियो ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा है कि जिस तरीके से उन्होंने किसानों को कहा था कि दो मिनट में मैं उनको ठीक कर दूंगा, मेरे मंत्री और सांसद बनने के पहले का जो इतिहास है वो जान लें, तो वो बयान कहीं ना कहीं काफी गंभीर और आक्रामक बयान माना जा रहा है।
हाँ।
ये माना जा रहा है कि किसानों को कुचलने की सोच रखने वाले केंद्रीय राज्य मंत्री पहले से ही इस तैयारी में थे कि अगर किसान कहीं अड़ते हैं, प्रदर्शन करते हैं तो उन्हें उनकी जुबान को कैसे बंद किया जाएगा।
हम्म।
और यही वजह है कि अब विपक्ष सीधे तौर पर हमलावर हो गया है।
हम्म। हम्म।
समाजवादी पार्टी लगातार हमला कर रही है, उसके समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हो या उनके और नेता लगातार ट्विटर पर, सोशल मीडिया के जरिए और मीडिया के जरिए बयान आ रहे हैं।
बिल्कुल संजय, आप बने रहिए, आपसे अपडेट लेते रहेंगे।
और किस तरीके से किसान।
में तिकोनिया में जो आज किसान शांतिपूर्वक आंदोलन।